Hello guys, welcome to new video in this blogging series. Guys, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप एक अपने Blogger की वेबसाइट पे custom domain को कैसे ऐड कर सकते हो, राइट। गाइज, होता क्या है ना कि बहुत सारे लोग Blogger पे आर्टिकल लिखते हैं, Blogger पे वेबसाइट बना लेते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जब भी वो इस पे वेबसाइट बनाते हैं तो dot blogspot dot com करके ये डोमेन आता है, राइट, जो यूनिक नहीं लगता है, प्लस में गूगल पे रैंक भी नहीं करता जल्दी से, और ये चीज़ें उनको बाद में पता चलता है और वो चाहते हैं कि वो डॉट कॉम डोमेन पे इसे कन्वर्ट कर दें। जैसे कि मैं अभी बताना क्या चाह रहा हूँ, मैं इसे क्या करना चाहता हूँ, इन्फो या डॉट कॉम करना चाह रहा हूँ, राइट, इन्फो या डॉट कॉम। तो यही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इसे ऐसा कैसे कर सकते हो, custom domain कैसे ऐड कर सकते हो इसमें, राइट। तो करना क्या होगा, सबसे पहले तो आप लोगों को एक डोमेन परचेज करना होगा। आप Hostinger से परचेज करो, गोडैडी से परचेज करो, कहीं से भी परचेज करो। मैं Hostinger से डोमेन परचेज करूंगा, बिल्कुल स्क्रैच से बताऊंगा। Hostinger से भी डोमेन परचेज करूंगा, Blogger पे नया ब्लॉग बनाऊंगा एंड उसे मैं कनेक्ट करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे custom domain ऐड करते हैं, राइट। और यार इसका बेनिफिट भी है। बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन होता है कि अगर हम custom domain ऐड कर देंगे इसमें तो क्या गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा? यार बिल्कुल मिलेगा और जल्दी मिलेगा, प्लस में आपका रैंक भी करेगा ईजिली, राइट, गूगल में custom domain ऐड कर दोगे तो। सो, इस वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपलोड करते रहता हूं जो आप लोग के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। Facebook पे फॉलो नहीं किया तो Facebook पे फॉलो कर लो, बिकॉज Facebook पे भी मैं बहुत सारे वीडियोस बनाया हूँ और यहाँ का जो Facebook का जो यूज़र नेम है वो है AKS Tech World F B। Instagram पे नहीं हो तो Instagram पे फॉलो कर लो, बिकॉज यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन रहता है तो मैं यहाँ पे ईजिली आप लोग को डीएम कर देता हूँ, ईजिली मैसेज कर देता हूँ, राइट। सो गाइस, अब आते हैं मेन टॉपिक पे। अब मैं आप लोग को बिल्कुल स्क्रैच से बताने वाला हूँ कि कैसे custom domain को परचेज करना है। अभी मैं नया परचेज करने वाला हूँ और फिर Blogger पे नया ब्लॉग बना के उसमें कैसे custom domain को ऐड करना है वो भी बताऊंगा। तो सबसे पहले तो मैं एक Blogger पे नया ब्लॉग बना लेता हूँ, राइट। तो यहाँ पे मैं Blogger पे आ जाता हूँ। Blogger पे आने के बाद यहाँ पे सिंपली यहाँ पे मैं नया ब्लॉग क्रिएट कर लेता हूँ, राइट, न्यू ब्लॉग, और टाइटल मैं अपने YouTube चैनल का नाम ही रख देता हूँ, बिकॉज मैं डोमेन भी वही परचेज करने वाला हूँ, राइट। तो टाइटल आपको क्या रखना है, जिस भी टाइप का आप आर्टिकल लिखना चाहते हो उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे टाइटल रख देना। अगर आप फाइनेंस से रिलेटेड बनाना चाहते हो तो यहाँ पे फाइनेंस लिख दो, अगर आप यहाँ पे अनबॉक्सिंग रिलेटेड आर्टिकल लिखना चाहते हो तो फिर यहाँ पे आप उस टाइप का टाइटल रख सकते हो। अब नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे एड्रेस, तो यहाँ पे तो यार अभी आप कुछ भी एड्रेस दे सकते हो, बिकॉज हम लोग custom domain ऐड करने वाले हैं। फिर भी मैं यहाँ पे AKS Tech World देखता हूँ अवेलेबल है या नहीं है। This blog address is available. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। तो ये हमारा बन गया है न्यू ब्लॉग, राइट। अभी मैं यहाँ पे व्यू ब्लॉग पे क्लिक करता हूँ, देन यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारा भी यहाँ पे डोमेन आएगा, यहाँ पे देख सकते हो domain AKS Tech World official dot blogspot dot com, जो कि बिल्कुल भी यूनिक नहीं लग रहा है, dot blogspot dot com करके आ रहा है। लेकिन अभी यहाँ पे AKS Tech World dot com यहाँ पे आएगा, राइट, इसी वेबसाइट पे। तो इसे मैं सिंपली अभी कट कर देता हूँ।
और हम लोग अभी फ़िलहाल इसको ऐसे ही आपको छोड़ देना है। अब आ जाना है आपको Hostinger पे। तो Hostinger पे आपको आने के बाद यहाँ पे डोमेन पे जाना है और डोमेन पे क्लिक करने के बाद डोमेन नेम सर्च पे आ जाना है और यहाँ से आपको एक डोमेन परचेज करना है। कैसे परचेज करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको जो डोमेन लेना है वो आप यहाँ पे सर्च करिए। तो मेरा YouTube Channel का नाम है AKS Tech World, मैं सिंपली उसे ही लेना चाहता हूँ, AKS Tech World. और यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ कि अवेलेबल है या नहीं है। आप, आप जिस भी टाइप का आर्टिकल यार बनाना चाहते हो, लिखना चाहते हो, आप उससे रिलेटेड डोमेन सर्च करो। अगर अवेलेबल है तो ठीक है, वरना कुछ चेंजेस करो, आपको अवेलेबल मिल जाएगा, राइट। तो यहाँ पे AKS Tech World dot in available नहीं है, AKS Tech world dot com available है, तो मैं डॉट कॉम ले लेता हूँ, राइट। ये और भी अच्छी बात है। तो सिंपली आप लोगों को ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वेरीफाइंग अवेलेबिलिटी का ऑप्शन आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखो ये अवेलेबल है, तो कंटिन्यू पे, कंटिन्यू टू कार्ट पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू टू कार्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे दो साल के लिए लेता हूँ तो मुझे ये वन डबल नाइन में मिल जाएगा for first year, right. But मुझे ये दो साल के लिए नहीं लेना, मुझे एक साल के लिए लेना है। बट मैं अगर एक साल के लिए लूँगा तो मुझे फर्स्ट ईयर पे ही सिक्स डबल नाइन देना पड़ेगा। टैक्सेस वगैरह ऐड करके यहाँ पे I think आठ सौ कुछ रुपया ये पड़ जाएगा मुझे। सो गाइस यहाँ पे मैं वन ईयर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। एक साल के लिए यहाँ पे मुझे कितना पे करना पड़ेगा, छः सौ निन्यानवे रुपया, और टैक्सेस वगैरह ऐड करके आठ सौ चालीस रुपया मुझे पे करना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई कूपन है तो यहाँ पे आप क्लिक here पे क्लिक करिए और यहाँ पे कूपन आप यहाँ पे डाल दीजिए, या फिर रेफरल कोड है तो डाल दीजिए, आपको कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरे पास कोई कोड नहीं है, बट एक था special fifteen, S P E C I A L, special fifteen, देखता हूँ इस पर मुझे मिलेगा या नहीं। नहीं, इस पर कोई नहीं मिल रहा है। गाइज अगर मुझे कोई रेफरल कोड मिलेगा या फिर मेरा रेफरल कोड मिलेगा तो मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, राइट, या फिर मैं स्क्रीन पे यहाँ पे ऐड कर दूंगा, उसे आपको यहाँ पे डालना है, हो सकता है आपको कुछ डिस्काउंट मिल जाए। और यहाँ पे गाइज अगर आपको पर्सनल डिटेल्स को हाइड करना है, राइट, तो आप टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हो, ये पर्सनल डिटेल्स को हाइड कर देंगे। कोई ज़रूरी नहीं है आपको हाइड करना, क्यों आप पे करोगे टू नाइन्टी नाइन ईयरली, मतलब साल में। होता क्या ना यार कि बहुत सारे लोग आपको कॉल करेंगे, पता चल जाता है उनको कि आपने डोमेन लिया है, फिर आपको बोलेंगे कि क्या आपको वेबसाइट बनाना है तो इतने रुपए में आपको वेबसाइट में बना के दूंगा। तो सिंपली चेक आउट नाउ पे मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को साइन अप करना पड़ेगा, बट ऑलरेडी मेरा एक अकाउंट है तो मैं लॉगिन करूँगा और मैं गूगल से ही लॉगिन कर लेता हूँ। अगर आपका अकाउंट नहीं है देन आप साइन अप पे क्लिक करो, मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा। अगर मेरे दिए हुए लिंक के थ्रू अगर आप साइन अप करते हो Hostinger पे तो मुझे भी यार कुछ उसका बेनिफिट मिलेगा, मुझे भी कुछ पैसा मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लॉगिन हो चुका हूँ, अभिषेक सिंह आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पे पेमेंट कैसे करना, मुझे कैसे करना है, यूपीआई से करना है। आपको जैसे भी पेमेंट करना है आप सिलेक्ट कर सकते हो। डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो, नेट बैंकिंग से करना नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर सकते हो, बट मैं यूपीआई से करूँगा तो यूपीआई सेलेक्ट कर लिया मैंने। और यहाँ पे कंटिन्यू विथ यूपीआई पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। और यहाँ पे नया इंटरफेस आ रहा है। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो नया इंटरफेस आ चुका है और यहाँ पे आप लोगों को अपना यूपीआई आईडी डालना है और वेरीफाई एंड पे पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे देन यहाँ पे आपको अपने फ़ोन पे चेक करना है, आपके फ़ोन पे एक नोटिफिकेशन आएगा। आप जैसे ही फ़ोन खोलोगे तो यहाँ पे पे का एक ऑप्शन आएगा, तो सिंपली आप लोगों को वहाँ पे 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 क्लिक करना है। सो गाइज यहाँ पे मैं अपने फ़ोन से पे कर चुका हूँ और यहाँ पे देख सकते हो योर पेमेंट इज सक्सेसफुल यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे गाइज देख सकते हो यू आर बीइंग रीडायरेक्टिंग और भी कुछ कुछ आ रहा है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो finish domain registration A K S tech world dot com करके आ रहा है। और यहाँ पे सबसे पहले तो मैं यहाँ पे इसे कट कर देता हूँ, राइट। उसके बाद यहाँ पे देखो select primary details, choose an option. तो कंट्री मेरा इंडिया है, तो यहाँ पे जो भी आपका कंट्री है वो आप सेलेक्ट कर लो, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जो भी है। उसके बाद यहाँ पे कंपनी है या फिर आप पर्सनल कोई वेबसाइट बनाना चाह रहे हो, तो कंपनी नहीं है मेरा, ये पर्सनल है। तो सिंपली आप लोग को नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो नया इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे सिंपली आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोग को अपना डिटेल फिल कर देना है, first name, last name, email, आपका जो भी स्टेट है, आपका जो भी सिटी है, आपका जो भी एड्रेस है। यार एड्रेस में क्या करना है ना, आप लोग को लंबा नहीं लिखना है, ठीक है। आप सिंपली अपना पुलिस स्टेशन एंड डिस्ट्रिक्ट डाल दो, उसके बाद फिर जीप कोड डाल दो, बस। अगर आप लंबा करोगे देन यहाँ पे एरर आ जाएगा, राइट। सो यहाँ पे आप लोग को ऑलरेडी यहाँ पे जीप कोड मांग रहा है, तो जीप कोड में आपको पिन कोड डाल देना। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डाल देना। उसके बाद फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना। जैसे आप फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे देन यहाँ पे देख सकते हो नया इंटरफेस आ रहा है, A K S tech world dot com is being registered, right. और यहाँ पे देख सकते हो you are almost there. So simply आप लोगों को कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो नया इंटरफेस आ चुका है और यहाँ पे डोमेन यहाँ पे आप देख सकते हो A K S tech world dot com ये डोमेन है और ये एक्सपायरी डेट बता रहा है और यहाँ पे मैनेज का ऑप्शन है। तो सिंपली अब आप लोगों को क्या करना है ना, यहाँ पे जितने भी डोमेन है यहाँ पे डोमेन्स पे क्लिक करना है। जैसे आप डोमेन्स पे क्लिक करोगे तो जितने भी डोमेन आपने अभी तक परचेज किए वो सारा यहाँ पे आ जाएगा। तो मेरा एक डोमेन एक्सपायर किया हुआ है, तो मुझे इस Blogger पे जो custom domain ऐड करना है वो ये है AKS Tech world जो मैंने अभी परचेज किया, राइट। तो सिंपली आप लोगों को जो भी डोमेन को ऐड करना है उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे नया इंटरफेस आ रहा है और ये सारा कुछ वेरीफाइड है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, D N S name servers पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे देन यहाँ पे आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो मैनेज डी एन एस रिकॉर्ड्स, यहाँ पे एक ये है, उसके नीचे आप आओगे देन यहाँ पे बहुत सारा डी एन एस रिकॉर्ड है। तो आप लोग को एक एक करके सबको डिलीट करना है, राइट। तो सबको यहाँ पे डिलीट कर देना है। यहाँ पे जैसे कि देख रहे हो डिलीटेड सक्सेसफुली। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैंने सारा रिकॉर्ड डिलीट कर दिया। इसी तरीके से आप लोगों को यहाँ पे सारा रिकॉर्ड डिलीट कर देना है। अब आप लोग को क्या करना है, अब आप लोग को आ जाना है यहाँ पे Blogger पे और यहाँ पे गाइस आप लोग को आ जाना है सेटिंग पे, राइट। जैसे आप सेटिंग पे आओगे और यहाँ पे आपको हल्का स्क्रॉल डाउन करना है। आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे देख रहे हो पब्लिशिंग का ऑप्शन है, पब्लिशिंग, और यहाँ पे custom domain एक ऑप्शन है, तो custom domain पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले तो डब्ल्यू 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 डॉट कर देना है, डॉट कर देना। और यहाँ पे जो आपका ये डोमेन नेम था, डोमेन नेम था AKS tech world dot com, right, ये आप लोग को यहाँ से कॉपी कर लेना है, ये यहाँ से आप लोग को कॉपी कर लेना है। और कॉपी करने के बाद यहाँ पे Blogger पे आकर के आपको पेस्ट कर देना है W W dot A K S tech world dot com. Paste करने के बाद आप लोग को यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव करोगे देन यहाँ पे आप देख रहे हो एक एरर रेड टाइप का कुछ ये आ रहा है। तो आप लोग को यहाँ पे क्या करना है ना, यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख रहे हो फॉलोइंग टू सी नेम्स यहाँ पे एक करके ऑप्शन है और यहाँ पे नेम में डब्ल्यू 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 है, तो डब्ल्यू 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 को यहाँ पे कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेना है। और यहाँ पे कॉपी करने के बाद आप लोग आ जाना Hostinger पे और यहाँ पे टाइप ए में क्या करना है आप लोग को, यहाँ पे सी नेम सेलेक्ट कर लेना है और एट द रेट के जगह आप लोग को क्या करना है, इसे कट करना है और यहाँ पे डब्ल्यू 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 डॉट कर देना है। और टारगेट में आप लोग को यहाँ पे क्या करना है, अगेन Blogger पे आना है। Blogger पे आने के बाद यहाँ जो डेस्टिनेशन लिखा हुआ है ना, डेस्टिनेशन के बाद D G H S Google dot dot Google dot com, तो इसे कॉपी करना है G H S dot Google dot com और अगेन Hostinger पे आना है और टारगेट पे इसे पेस्ट कर देना है, राइट। और यहाँ पे ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, ये डीएनएस ऐड हो चुका है। अब अगेन आप लोग को यहाँ पे Blogger पे आना है और यहाँ पे आप देखो अगेन है यहाँ पे नेम, नेम के बाद यहाँ पे अगेन है एक जी क्यू करके कुछ है, तो इसे आप लोग को कॉपी करना है, सिक्स तक कॉपी करना है, कॉमा के पहले तक। इसे कॉपी करने के बाद अगेन आप लोग को Hostinger पे आना है और यहाँ पे टाइप में सी नेम सेलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ पे इसे कट करना है। नेम में आप लोग को ये सिलेक्ट कर देना है, पेस्ट कर देना है। अगेन आपको Blogger पे आना है और डेस्टिनेशन यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, डेस्टिनेशन के बाद ये जो है इसे आपको कॉपी करना है, राइट, डॉट कॉम तक। सो यहाँ पे कॉपी करने के बाद आपको अगेन Hostinger पे आना है और यहाँ पे टारगेट पे आकर के यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करोगे ये भी ऐड हो चुका है। अगेन आप लोगों को यहाँ पे Blogger पे आना है और यहाँ पे है C H T T P S support dot Google dot com कुछ करके यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है ना, ये इसे कॉपी करना है, ठीक है, इसे कॉपी करना है और यहाँ पे आपको गूगल पे आकर के यहाँ पे पेस्ट कर देना है। सो यहाँ पे जैसे आप पेस्ट करोगे देन यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे जैसे आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे देखो आप लोगों को यहाँ पे एक यहाँ पे आ रहा है स्टेप थ्री, ठीक है। स्टेप थ्री पे यहाँ पे एक दो तीन चार, चार यहाँ पे आप लोगों को डीएनएस सेटिंग का एक रिकॉर्ड नज़र आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पे एक एक करके इसे पेस्ट करना है वहाँ पे। तो क्या करना है, सबसे पहला वाला जो है इसे कॉपी कर देना है। फर्स्ट वाला कॉपी करने के बाद Hostinger पे आना है और यहाँ पे टाइप ए सेम रहने देना है, नेम के जगह पे यहाँ पे आपको सेम रहने देना है, सिर्फ पॉइंट्स टू पे जाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल we करके यहाँ पे पेस्ट कर देना और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है।
और यहाँ पे ये ऐड हो चुका है। अगेन आप लोग को यहाँ पे जाना है और यहाँ सेकेंड वाला कॉपी करना है। सेकेंड वाला कॉपी करने के बाद अगेन आप लोग को Hostinger पे जाना है और यहाँ पे पॉइंट्स टू की जगह इसे कट कर देना है और इसे पेस्ट कर देना है और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। सॉरी गाइज, यहाँ पे नेम, नेम में आप लोग को यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू नेम में यहाँ पे आप लोग एट द रेट रहने दो जो था, एंड यहाँ पे ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करोगे उसके बाद फिर यहाँ पे अगेन आप लोगों को आ जाना है और यहाँ पे ये थर्ड वाला जो है इसे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को अगेन Hostinger पे आना है, नेम में गाइस वही एट द रेट रहने देना है और इसे कट कर देना है और अभी जो आपने पेस्ट किया, सॉरी कॉपी किया, उसे पेस्ट कर देना है। फिर ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है, ये भी ऐड हो चुका है। अगेन आप लोग को यहाँ पे आना है और ये जो फोर नंबर का है ना, इसे भी आप लोग को कॉपी करना है और Hostinger पे आने के बाद यहाँ पे नेम में वही एट द रेट रहेगा और यहाँ पे पॉइंट्स टू में इसे कट कर देना है और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना और इसे भी ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। सो गाइज यहाँ पे अब आप देख सकते हो सारा कुछ यहाँ पे ऐड हो चुका है जितना भी हम लोगों ने ऐड किया, राइट। गाइज आप लोग यहाँ पे स्किप नहीं करिएगा, अच्छे से देखिएगा वरना कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, राइट। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको अगेन यहाँ पे Blogger पे जाना है। Blogger पे जाने के बाद यहाँ पे आप लोगों को सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये जो आपका डोमेन है आप देख सकते हो custom domain में W W W dot A K S tech world dot com आ चुका है यहाँ पे, राइट। बट अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सॉरी, अब आपको यहाँ पे रीडायरेक्ट डोमेन है ना, इसे आप लोगों को क्लिक कर देना है और इसे रीडायरेक्ट कर देना है। सो यहाँ पे देख सकते हो ये इनेबल हो चुका है। अब आप लोगों को क्या करना है, हल्का सा स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद H T T P S availability इस पर क्लिक कर देना है और इसे भी ऑन कर लेना है और ये दोनों ऑन हो चुका है। अब गाइज हमारा काम हो चुका है। अब आप व्यू ब्लॉग पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे, यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे आ चुका है हमारा ये जो डोमेन है वो कनेक्ट हो चुका है, A K S tech world dot com ये कनेक्ट हो चुका है। बट प्रॉब्लम इज़ दैट कि यहाँ पे अभी टाइम लगेगा, तीन चार मिनट या फिर एक घंटा दो घंटा, एक घंटे में ये हो जाता है, राइट। आप एक घंटे के बाद अगेन आके चेक करोगे तो ये आपका कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे A K S tech world dot com वो आपका आ जाएगा। गाइज यहाँ पे दस पंद्रह मिनट हो चुका है और मैं यहाँ पे आपको सेटिंग पे यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये वही ब्लॉग है जिसे मैंने अभी custom domain ऐड किया था, ठीक है। देख सकते हो आप W W A K S tech world dot com और यहाँ पे अगर मैं भी व्यू ब्लॉग पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो AKS Tech world है, A K S tech world dot com domain connect हो चुका है और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे ओपन भी हो रहा है, राइट। सो गाइज ये था आज का वीडियो कि कैसे custom domain को ऐड करना है अपने Blogger के वेबसाइट पर, राइट। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। और गाइज ऐसे ही वीडियोस में ट्यूटोरियल्स में लाने वाला हूँ और भी अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे कस्टम टेम्पलेट यहाँ पे ऐड करना है, कैसे प्रीमियम टेम्पलेट फ्री में हम लोग यूज़ करने वाले हैं, कैसे हिंदी ब्लॉग पोस्ट लिखेंगे ताकि गूगल में रैंक कर सके। बहुत कुछ मैं अभी बताने वाला हूँ आप लोगों के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, मैं बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ बनाने वाला हूँ। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।